राज्यसेनिक बोर्ड ने इस बार आठ दिन तक पूरुवसेनिकों की भरती परक्रिया अमल में लाने का फैसला लिया है कलर्क, स्टेनो टाइपिस्ट व जे ओ ए की पदों पर पूरुवसेनिकों की भरती की जाएगी दो चर्णों में कलर्कों की भरती होगी पहले चर्ण में फाज में कलर्क रहे पूरुसेनिकों को फिर से सरकारी विभागों में कलर्क बढ़ने का मौका मिलेगा इसके बाद कलर्क के लिए अपलाई करने वाले अन्य पूरुसेनिकों की भरती परिक्रिया अमल में लाई जाएगी J.O.A. की भरती परिक्रिया इस बार चार दिन तक चलेगी पद पूरे होने के बावजूद योग्य उमीदवारों को अगामी पैनल में रखा जाएगा कोटे के तहत पद मिलते ही इनकी तेनाती की जाएगी सैनिक बोर्ड ने भरती परिक्रिया में भाग लेने के लिए 2000 पूरु सैनिकों को कॉल लेटर जारी किये हैं जानकारी के अनुसार पूरु सैनिक बोर्ड 21 से 30 नवंबर तक पूरु सैनिकों की भरती करेगा जबकि 24 वा 26 नवंबर को कलर्क पद के लिए एपलाई करने वाले पूरुषैनिकों के इंटर्वी होंगे, इसके बाद 27, 28, 29 वा 30 को जे ओ एक पद भरे जाएंगे, निर्धारित शेक्षिनिक योगिता रखने वाले पूरुषैनिकों को नौकरी दी जाएगी, सैनिक जे ओ एक के 40 और 23 टैपिस्ट के 20 पद भरेगा, पूरुषैनिकों के लिए बिविन विभागों में मिले 15 परतिशत कोटे के पदों को भरने के लिए ये परिक्रिया शुरू की जाएगी, आपको बता दें कि पूरुषैनिकों के लिए सरकारी विभागों में कोटा तै होत इन पदों पर पूरुषैनिकों की तैनाती राज्य सैनिक बोर्ड के माधिम से की जाती है, नौकरी के लिए निर्धारित मापदंड पूरे करने वाले पूरुषैनिकों की भरती कर विभाग इनकी तैनाती करता है, बोर्ड निदेशक एसके वर्मा ने बताया कि अगर कारकाप कारेकरम बनाया है, इसमें 21 तारिक को जो बाइट्रेड कलक एक्सरविस्मेन हैं, उनको बुलाया है, 22 तारिक को स्टेनो टाइपेस्ट इस कैटेगरी के इंट्रिव्यू है, उसके बाद 24, 26 को कलक्स और 27, 28, 29 और 30 को जेवे का इंट्रिव्यू बलाया है, इस का टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा, और जो लोग टाइपिंग टेस्ट पास होंगे, उनको बाद में पैनल में लेकर विविन बादों में नामिनेशन किया जाएगा, इस तक्रीवन 100 के करीब टोटल वेकेंसी हैं, जिसमें 40 कलक्स, 40 जेवे और 20 के करीब स्टेनो ट